नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राहुल यादव और आप सभी का स्वागत है invest right की एक नई वीडियो में। दोस्तों, आज की वीडियो में कुछ सवाल मैंने लिए हैं जिन पर हम लोग डिस्कस करेंगे, तो आप लोग भी देखिएगा वीडियो को ध्यान से। हो सकता है इसी तरह के सवाल आपके मन में भी उठ रहे हों, लेकिन आप किसी से पूछ ही नहीं पा रहे हो। देखिए, जो भी आपके मन में कंफ्यूजन रहता है, अगर आपको investment स्टार्ट करना है, कोई मन में कंफ्यूजन है, उन चीज़ों को शेयर ज़रूर कीजिए। जब तक आप उन बातों को शेयर नहीं करेंगे तब तक आपको सॉल्यूशन नहीं मिलेगा। तो अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन लगता है, बिल्कुल बेझिझक कमेंट छोड़ दीजिएगा। दो दिन चार दिन जब भी, लेकिन आपके टॉपिक पर वीडियो आपको ज़रूर मिलेगी। तो आज भी कुछ टॉपिक्स हैं जिन पर हम लोग डिस्कस करेंगे, बहुत ही ध्यान से देखिएगा और समझिएगा, क्योंकि यहाँ एक एक चीज़ मैं आप सभी को समझाऊंगा बिल्कुल सिंपल भाषा में। देखिए, सबसे पहला तो जो मैं बात आपसे करना चाहूँगा, कुछ मेरे पास मेल आया था, दो तीन लोगों के बल्कि इस टाइप के मेरे पास मेल थे कि सर हम अपने लाइफ की पहली एसआईपी शुरू करना चाहते हैं, लेकिन हम थोड़ा सा शेयर बाज़ार के जोखिम से डरते हैं, कहीं ऐसा ना हो कि हमने पहली एसआईपी स्टार्ट करी, हमें नुकसान हुआ और हमारा तो एसआईपी से विश्वास ही खत्म हो जाए। तो हम किस म्यूचुअल फंड में अपनी एसआईपी स्टार्ट करें? रिटर्न्स तो देखिए सभी चाहते हैं, उन्होंने लिखा है कि रिटर्न्स भी हमें थोड़े ठीक ठाक से मिल जाए, लेकिन जोखिम हमारा घट जाए। देखिए, अगर आप अपनी फर्स्ट एसआईपी स्टार्ट करना चाहते हैं, बहुत ज़्यादा जोखिम में निवेश नहीं करना चाहते, warren buffett ने भी यहाँ ये बात कही थी कि अगर आप अपनी लाइफ की पहली एसआईपी शुरू करना चाहते हैं तो आप इंडेक्स फंड से शुरुआत करके देखिए, यहाँ से आपको कॉन्फिडेंस मिलेगा। देखिए, इंडेक्स फंड क्या होता है, सिंपली अगर आप फर्स्ट एसआईपी स्टार्ट करना चाहते हैं, सिंपली आप क्या कीजिए, निफ्टी फिफ्टी से शुरुआत कीजिए। निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड। अब इसमें निवेश करने से क्या बेनिफिट होगा, ये सीधा आपका पैसा इंडिया की ग्रोथ में निवेश होगा, क्योंकि निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड का मतलब है कि आप इंडिया की टॉप फिफ्टी कंपनीज में अपने पैसे को निवेश कर रहे हैं। इसलिए यहाँ देखिए, इक्विटी mutual funds के हिसाब से अगर आप देखेंगे तो यहाँ रिस्क आपको कम मिलेगा। टॉप फिफ्टी कंपनीज है इंडिया की। अब आप समझ लीजिए टॉप फिफ्टी कंपनीज अगर डूब जाएंगी, आप तो एक हज़ार दो हज़ार की एसआईपी शुरू कर रहे हैं, लेकिन ये तो पूरी कंट्री की इकोनॉमी है, ये इसके डूबने के चांसेस कितने हैं ये आप खुद से आइडिया लगा लीजिए। तो आप अपनी first SIP Nifty fifty index fund से शुरू करके देख सकते हैं। यहाँ कुछ ऑप्शंस भी मैं आपको दिखा सकता हूँ, आप चाहें तो निफ्टी थोड़ा सा रिस्क अगर और लेना चाहें नेक्स्ट फिफ्टी में भी जा सकते हैं, लेकिन अगर आपको फर्स्ट एसआईपी शुरू करनी है, बहुत कम जोखिम के साथ करनी है, तो निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड एक बेहतर ऑप्शन है आपके लिए। देखिए, यहाँ जैसा कि मैंने आपको बताया कि यहाँ जो आपका पैसा निवेश होगा ये एक इंडेक्स फंड है, यानी कि ये सिंपली एक इंडेक्स को फॉलो करेगा। एक चीज़ और है, ये एक्टिवली मैनेज नहीं होता है, यानी कि कोई भी फंड मैनेजर यहाँ आपके पैसे को मैनेज नहीं करेंगे। आपका पैसा सीधा एक इंडेक्स में निवेश होगा, टॉप फिफ्टी कंपनीज रहेंगी, जो भी कंपनी उस इंडेक्स में आएंगी टॉप फिफ्टी में, उसमें आपका पैसा निवेश होगा। जो कंपनी उससे बाहर हो जाएगी आपका पैसा ऑटोमेटिकली उस कंपनी से निकल जाएगा। सिंपली समझिए, केवल और केवल टॉप फिफ्टी कंपनीज में ही पैसा निवेश होगा। ठीक है, तो पैसा कहाँ निवेश होगा? टॉप फिफ्टी कंपनीज में। अच्छी बात है कि ये मिलेगी, इंडेक्स फंड है तो यहाँ एक्सपेंस रेशियो बहुत कम चार्ज किया जाएगा क्योंकि एक्टिवली मैनेज ये फंड नहीं होता है। ठीक है, रिटर्न्स पर अगर मैं बात करूं, देखिए कुछ फंड्स के ऑप्शंस भी हैं, आप चाहे तो यूटीआई निफ्टी फिफ्टी को देख सकते हैं, एसबीआई का भी आपको यहाँ मिल जाएगा फंड, काफ़ी सारे और भी एएमसीज कंपनीज हैं जहाँ आपको निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड मिल जाएगा। अगर मैं रिटर्न्स की बात करूँ, देखिए पर्टिकुलर किसी फंड की बात नहीं कर रहा हूँ, सिंपली एक जनरल बात मैं कर रहा हूँ। अगर मैं यहाँ रिटर्न्स की बात करूँ, आप मानकर चल सकते हैं लॉन्ग टाइम में तेरह से चौदह परसेंट तक के रिटर्न्स आपको निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड से देखने को मिल सकते हैं। अब ये रिटर्न्स फिक्स नहीं है, ये रिटर्न्स फ्यूचर में कम या ज़्यादा हो सकते हैं। देखिए जैसे जैसे इंडिया की इकोनॉमी ग्रो करेगी, यहाँ आपको रिटर्न्स आपके बढ़ते हुए दिखाई देंगे। आपका पैसा सीधा आप समझ लीजिए इंडिया की ग्रोथ में आप अपने पैसे को निवेश कर रहे हैं। तो फर्स्ट एसआईपी के लिए अगर आप चाहते हैं थोड़ा सा कम रिस्क के साथ एसआईपी स्टार्ट करना, तो निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड एक अच्छा ऑप्शन आपके लिए हो सकता है, आप इसमें निवेश स्टार्ट कर सकते हैं। ठीक है, अब देखिए तेरह चौदह परसेंट के रिटर्न्स वैसे तो आपको कम लगेंगे, लेकिन तेरह चौदह परसेंट के रिटर्न्स भी कितना पैसा बनाकर दे सकते हैं। देखिए एसआईपी कैलकुलेटर पर चलते हैं और सीधा इसको समझते हैं। देखिए बहुत बड़ी एसआईपी की बात नहीं करेंगे, मान लीजिए आपने सिंपली एक एक हज़ार रुपये की एसआईपी से भी शुरुआत की, एक हज़ार, चलिए कैलकुलेट करते हैं, एक हज़ार की एसआईपी। अब देखिए रिटर्न्स हमने देखा एक्सपेक्टेड तेरह से चौदह तक के मिल सकते हैं, हम तेरह ही रख लेते हैं। ड्यूरेशन, अगर हम इस एसआईपी को कंटिन्यू चलाते हैं बीस साल, देखिए सिंपली एक हज़ार रुपये की एसआईपी है, ज़्यादा रिस्क भी नहीं लिया है, निफ्टी फिफ्टी इंडेक्स फंड में निवेश किया है, तो भी आपका जो निवेश होगा वो होगा दो लाख चालीस हज़ार का, और जो वैल्यू है ग्यारह लाख पैंतालीस हज़ार आपको देखने को मिल सकती है। वहीं अगर आप इसकी ड्यूरेशन बढ़ाते हैं, मान लीजिए आप इसी एसआईपी को कंटिन्यू कर देते हैं तीस साल, तीस साल में निवेश होगा तीन लाख साठ हज़ार का और जो वैल्यू बनेगी चवालीस लाख बीस हज़ार तक की आपको देखने को मिल सकती है। ये कंपाउंडिंग में जब पैसा बढ़ता है तो बहुत तेज़ी से बढ़ता है। ज़रूरी है समय से निवेश स्टार्ट करना। समय से निवेश स्टार्ट कर देंगे, कम रिटर्न्स पर भी पैसा बहुत तेज़ी से आपका ग्रो होगा। ठीक है, तो ये एक सवाल था जिसके लिए मेल मेरे पास आया था कि फर्स्ट एसआईपी कैसे शुरू की जा सकती है, कौन से फंड में शुरुआत की जा सकती है। दो कमेंट्स मैंने और पिक किए हैं, उनको भी आप समझ कर जाइएगा। देखिए sir, one question please reply, क्या इस टाइम lumpsum कर दे म्यूचुअल फंड में या अभी और करेक्शन आएगा? प्लीज सजेस्ट, इसमें lumpsum करें दो तीन साल के लिए बेटर रहे। देखिए सर, सवाल आपका अच्छा है क्योंकि ये चीज़ काफ़ी लोगों के दिमाग में है कि हाँ इस समय मार्केट में करेक्शन है तो lumpsum हमें कर देना चाहिए, लेकिन फ्यूचर में अभी आने वाले तीन दिन में, चार दिन में, पाँच दिन में करेक्शन कितना बढ़ेगा कितना घटेगा इसकी कोई गारंटी नहीं दे सकता। सिर्फ अंदाजे लगाए जा सकते हैं कि हाँ इस समय युद्ध की थोड़ी सिचुएशन ऐसी चल रही है, क्रूड ऑयल को लेकर भी मामला थोड़ा सा ऐसा हो रहा है, तो करेक्शंस आने की कितनी संभावना है इस पर फिक्स नहीं है। ये करेक्शन बढ़ भी सकते हैं, मार्केट जल्दी रिकवर भी हो सकती है, कुछ भी हो सकता है, ये फ्यूचर में पता लगेगा। लेकिन lumpsum करने का बेस्ट तरीका यही है कि जब भी मार्केट में करेक्शन आए, आपके पास कुछ पैसा है, उसमें से 20% 25% आप निवेश कीजिए, कुछ टाइम वेट कीजिए, फिर से करेक्शन आता है, फिर से आप invest कर दीजिए। इस तरह से आप सही तरह से lumpsum कर पाएंगे और ज़्यादा रिटर्न्स आप बना पाएंगे। अब बात करते हैं आगे, आपने कहा है केवल 2-3 साल के लिए निवेश करना है। देखिए 2-3 साल की जो ड्यूरेशन है ना वो बहुत कम आपने बताई है, क्योंकि इतने कम टाइम के लिए शायद आप उतने बेहतर रिटर्न्स म्यूचुअल फंड से जनरेट ना कर पाए, क्योंकि हो सकता है जिस टाइप से अभी मार्केट में करेक्शन आया है एकदम से रिटर्न्स हमारे गिरे हैं, अगर अगले 2-3 साल बाद फिर से इसी टाइम ये करेक्शन आ गया और आपने निवेश किया हुआ है तो शायद आप जितनी उम्मीद कर रहे हैं उतने रिटर्न्स आपको ना मिले। टाइम हमारे पास होना चाहिए मार्केट के रिकवरी का, ड्यूरेशन थोड़े से ज़्यादा लेकर चलेंगे तो आपके लिए ज़्यादा ठीक रहेगा। अगर केवल 2-3 साल का ही टारगेट है तो आप उस पैसे को फिक्स कर दीजिए बैंक में, वहाँ से आपको जो रिटर्न्स मिलेंगे फिक्स रिटर्न्स मिलेंगे। क्योंकि म्यूचुअल फंड में मैं यही कहूँगा 2 साल 3 साल समय मेरे हिसाब से थोड़ा सा कम है। या तो आपके पास इतना टाइम हो कि मान लीजिए आपने फिक्स तो किए हैं 3 साल के लिए, लेकिन अगर मार्केट में करेक्शन है तो आपको ज़रूरत नहीं है उस समय पैसे की, आपके पास गुंजाइश होनी चाहिए कि जब मार्केट रिकवर करेगा मैं तब पैसा निकालूंगा, तब आप कर सकते हैं। इस तरह से आप सही रिटर्न्स बना पाएंगे। सही तरह से देखिए, सही प्लानिंग के साथ निवेश करके चलेंगे तभी रिटर्न्स अच्छे मिलेंगे। नहीं तो म्यूचुअल फंड में लोग म्यूचुअल फंड को ऐसे ही बदनाम नहीं करते हैं, प्लानिंग से नहीं चलते हैं, सही तरह से निवेश नहीं करते हैं तो रिटर्न्स उतने नहीं मिलते हैं जितने मिलने चाहिए। तब वही लोग कहते हैं कि यहाँ बेकार है, यहाँ पैसा नहीं बनता है। प्लानिंग से चलेंगे तो बिल्कुल यहाँ पैसा बनेगा। ठीक है, अगले कमेंट पर भी बात करते हैं। राहुल जी को नमस्कार सर। नमस्कार सर, मेरी एज छप्पन है। अच्छा सर ठीक है, 20 लाख lumpsum करना है। मेरे समझ से एच डी एफ सी का मिड कैप है, मोतीलाल ओसवाल मिड कैप है, निपॉन इंडिया का लार्ज कैप है और केनरा रोबिको का ब्लू चिप है। सभी में 5-5 लाख रुपए इक्वली ये निवेश करना चाहते हैं। आप अपना सुझाव दें। देखिए सर, निवेश आपको करना है, आपने जो फंड सिलेक्शन किया है वो भी ठीक है। मैं सिंपली एक थोड़ा सा सुझाव आपको यहाँ दे सकता हूँ, बाकी जब आप निवेश कीजिएगा तो आप एक बार अपने financial advisor से सलाह ज़रूर लीजिएगा। निवेश आपका बड़ा है, देखिए 20 लाख रुपए आपको lumpsum करने हैं, आपकी एज 56 की है। ज़रूरी नहीं है कि आप सारा पैसा प्योर इक्विटी फंड्स में ही निवेश करें, आप चाहें तो कुछ पैसा हाइब्रिड में भी रख सकते हैं। अब हाइब्रिड में पैसा रखने का ये बेनिफिट होगा कि आपके पैसे का कुछ हिस्सा गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में रहेगा, यानी कि कॉर्पोरेट बॉन्ड्स वगैरह उससे खरीदे जाएंगे, तो वहाँ आपका पैसा थोड़ा सा सेफ रहेगा।
अगर आप सारा पैसा प्योर इक्विटी फंड्स में डालेंगे तो ये थोड़ा सा ज़्यादा रिस्की हो जाएगा, क्योंकि आपकी एज के अकॉर्डिंग मैं बता रहा हूँ। बाकी अगर आपको प्योर इक्विटी में रखना ही है तो आप थोड़ा सा यहाँ इंडेक्स फंड्स को भी देख सकते हैं। मैं आपको दिखाना चाहूँगा, रिटर्न्स पर बात करूँगा डायरेक्टली आपके सामने। देखिए, पहले हाइब्रिड की बात कर लेते हैं। कुछ पैसा आप हाइब्रिड में भी रख सकते हैं, जैसे कि ये कैटेगरी है डायनेमिक एसेट एलोकेशन, ये बढ़िया कैटेगरी है। देखिए, इसमें क्या होता है, आपका पैसा फंड मैनेजर अपने हिसाब से कुछ गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में रखेंगे, कुछ आपका पैसा स्टॉक मार्केट में डालेंगे, वो अपने हिसाब से इसको मैनेज करेंगे। या फ्रीडम है फंड मैनेजर के पास, ये मार्केट कंडीशन को देखते हुए अपने एलोकेशंस को चेंज कर सकते हैं। देखिए, इस कैटेगरी के जो एवरेज रिटर्न्स हैं वो भी कम नहीं है, 13.8% के रिटर्न्स हैं। एडवांटेज आपको ये मिलेगा कि कुछ पैसा आपका गवर्नमेंट सिक्योरिटीज़ में रहेगा तो पूरा पैसा इक्विटी में नहीं रहेगा। तो आप इस कैटेगरी को भी अपने पोर्टफोलियो में शामिल कर सकते हैं। बाकी अगर मैं थोड़ा सा और यहाँ बात करना चाहूँ और कैटेगरीज की जिनमें आप निवेश कर सकते हैं, चलिए इक्विटी फंड्स पर आ जाते हैं। ये तो एक हाइब्रिड मैंने आपको कैटेगरी दिखाई। देखिए, इक्विटी फंड्स पर अगर मैं बात करूं, आप यहाँ इंडेक्स फंड को भी देख सकते हैं। अब इंडेक्स फंड में आप किसको देख सकते हैं, लार्ज कैप इंडेक्स को आप देख सकते हैं। फिर उसके बाद कुछ पैसा आप मिड कैप में भी रख लीजिएगा, कोई दिक्कत नहीं है। थोड़ा सा अगर आप लंबे समय के लिए निवेश कर रहे हैं तो मिड कैप कैटेगरी सही है, लेकिन आपकी एज के अकॉर्डिंग आपको बहुत ज़्यादा रिस्की म्यूचुअल फंड में निवेश नहीं करना चाहिए, क्योंकि पता नहीं आप कितने समय के लिए निवेश कर रहे हैं, अपनी ड्यूरेशन तो मुझे नहीं बताइए। देखिए, equity large cap index fund, यहाँ 15.1% का एवरेज रिटर्न है। अब मैं फंड्स की अगर आपको बताऊं, यहाँ पर देखिए, ये निफ्टी नेक्स्ट 50 इंडेक्स फंड्स हैं। नेक्स्ट 50 का मतलब है ये 51 रैंक से कंपनी स्टार्ट होगी और 100 रैंक तक जो कंपनियां जाएंगी उसमें आपके पैसे को निवेश करेगा। तो आप इस तरह से एक बढ़िया कॉम्बिनेशन बनाकर अपना पोर्टफोलियो तैयार कर सकते हैं। सारा पैसा मिड कैप लार्ज कैप में मत निवेश कीजिए, थोड़ा सा पैसा आप सेफ साइड रखने की कोशिश कीजिए। इंडेक्स फंड एक अच्छा ऑप्शन है, हाइब्रिड फंड एक अच्छा ऑप्शन है आपके लिए। तो एक बार आप थोड़ा सा देखिएगा, फिर भी कोई कंफ्यूजन लगे आप मुझे कमेंट कर सकते हैं। आप मुझे इंस्टाग्राम पर अगर आप मैसेज कर पाएँ तो वहाँ मैसेज कर दीजिएगा, मैं कोशिश करूँगा आपके लिए एक अच्छा पोर्टफोलियो बनाकर आपको भेजने की। तो दोस्तों यही ये कुछ कमेंट्स थे जो आज की वीडियो में मैंने पिक किए थे। उम्मीद करता हूँ कि सभी चीज़ें आपको पूरी तरह से क्लियर हुई होंगी। फिर भी कोई कंफ्यूजन हो आप मुझे कमेंट कीजिएगा, रिप्लाई मैं आपको ज़रूर करूँगा। बाकी रिकमेंडेशन नहीं है, केवल educational पर्पज़ वीडियो आप लोगों के लिए बनाई गई है, क्योंकि म्यूचुअल फंड का जो भी निवेश है बाजार जोखिमों के अधीन होता है। बाकी दोस्तों वीडियो पसंद आई हो लाइक शेयर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं इसको भी सब्सक्राइब आप ज़रूर कीजिएगा। नमस्कार।